Welcome to the channel RB fantasy seven. तो इस वीडियो में हम बात करने वाले एनबीए लीग का जो मैच होने वाला है मिलवांकी बक्स वर्सेस चार्लोट हॉर्नेट्स के बीच में। दोनों टीम में अगर कंपैरिजन करें तो मिलवांकी बक्स है पॉइंट टेबल पर फिफ्थ पोजीशन पर और पॉइंट टेबल पर नाइन्थ पोजीशन पर है चार्लोट हॉर्नेट्स। रिसेंटली तीन मैच में एक ही मैच यहाँ पर ये दोनों टीम विन कर पाई है, लेकिन जो हेड टू हेड मैचेस हुए, दो हेड टू हेड मैचेस हुए इस सीजन में और दोनों हेड टू हेड मैचेस यहाँ पर मिलवांकी बक्स ने यहाँ पर विन किए। लाइनअप में कोई ज़्यादा चेंजेस नहीं, सेम लाइनअप है। बाकी चार्लोट हॉर्नेट्स की तरफ से बेंच से कुछ यहाँ पर थोड़े से चेंजेस हुए जब यहाँ पर ये हेड टू हेड मैचेस खेले थे उसके अकॉर्डिंग, और अभी फिलहाल यहाँ पर करंट जो मैचेस खेलते उसके अकॉर्डिंग, लेकिन ज़्यादा कुछ चेंजेस नहीं, सेम टीम के साथ खेल रही। तो प्रोबेबली मिलवांकी बक्स काफ़ी ज़्यादा स्ट्रॉन्ग टीम है as compare to Charlotte Hornets. Charlotte Hornets के पास ऑफेंस एक बेस्ट ऑफेंस अवेलेबल है, लेकिन डिफेंस में काफ़ी ज़्यादा वीक है। आप इससे कंपैरिजन कर सकते हो। लास्ट मैच जो यहाँ पर खेल कर आ रही अपोनेंट टीम ने 22 ऑफेंसिव रिबाउंड किए थे, यानी डबल शॉट्स जो चांसेस यहाँ पर इंक्रीज होते हैं अपोनेंट टीम के वो काफ़ी ज़्यादा यहाँ पर हाई होते हैं। यही रीज़न है कि चार्लोट हॉर्नेट्स रिसेंटली कुछ मैचेस हार कर आई उनके डिफेंस के चलते। बाकी मिलवांकी बक्स एक कंप्लीट डिफेंसिव और ऑफेंसिव टीम है, जिसके बारे में हम वीडियो में डिटेल में बात करेंगे। लेकिन वीडियो स्टार्ट करने से पहले चैनल पे नए हो सब्सक्राइब कर देना, वीडियो पसंद आए तो लाइक कर देना और फाइनल टीम और फाइनल अपडेट के लिए Telegram चैनल से ज्वाइन हो जाना। Telegram चैनल की लिंक आपको मिल जाएंगे कमेंट बॉक्स में और वीडियो की डिस्क्रिप्शन में। दोनों लिंक अगर वर्क नहीं करते तो Telegram पर सर्च करना at the rate R B fantasy seven, सारे अपडेट्स आपको मिल जाएंगे यहाँ से। बात करेंगे मिलवांकी बक्स की तरफ से प्रोबेबल स्टार्टिंग लाइन, तो हॉलीडे आपको स्टार्ट करते दिखेंगे पॉइंट गार्ड से, शूटिंग गार्ड से स्टार्ट करेंगे अलिन, मिडलटन स्टार्ट करेंगे स्मॉल फॉरवर्ड, पावर फॉरवर्ड से स्टार्ट करेंगे योनिस और सेंटर से स्टार्ट करेंगे बॉबी पोर्टिस। ये इस टीम की स्टार्टिंग लाइनअप है। और मिलवांकी बक्स जो काफ़ी हेवीली डिपेंडेंट है उनके स्टार्टर के साथ, उनके स्टार्टर ही इनके यहाँ पर बेस्ट देते हैं और यही इनके यहाँ पर विनिंग के यहाँ पर स्ट्रैटेजी, इनके स्टार्टर ही सबसे ज़्यादा पॉइंट देते हैं। जहाँ पर जो रिसेंटली मैचेस में हर मैचेस में स्कोर कर कर आ रहे हैं, जैसे बॉबी पोर्टिस हो, योनिस हो, मिडल्टन हो या फिर हॉलीडे हो, तीनों प्लेयर काफ़ी ज़्यादा बेस्ट प्लेयर है ऑफेंसिवली और डिफेंसिवली भी इनका यहाँ पर काफ़ी ज़्यादा योगदान रहता है अपने टीम के लिए। ये काफ़ी इंपॉर्टेंट है। अलिन को रिसेंटली मैचेस में टाइम मिला नहीं, वैसे भी अलिन को ज़्यादा बैक नहीं किया जाता, तो अलिन को आप ड्रॉप कर कर चले जा सकते हो। लेकिन अगर आप यहाँ पर मैनेज कर पाते हो इन चारों स्टार्टर को एक ही टीम में, तो काफ़ी एक अच्छे खासे आपके लिए पिक हो सकते। कई एप्लीकेशन ऐसे होते हैं जहाँ पर क्रेडिट क्रेडिट से और प्लेयर आपको मिल जाते हैं, सेम जो क्रेडिट के प्लेयर है आपको काफ़ी कम क्रेडिट में मिल जाते, तो वहाँ पर आप डेफिनेटली ये मैनेज कर पाओगे। तो वहाँ पर ये आपको ध्यान में रखना है कि ये आपके चारों आपकी टीम में हो, बाकी यहाँ पर ड्रीम इलेवन पर पॉसिबल नहीं है, किसी ना किसी प्लेयर पर आपको रिस्क लेना पड़ेगा क्योंकि सभी प्लेयर को हम ले नहीं सकते क्रेडिट के चलते।
लास्ट मैच में अगर देखेंगे तो हॉलीडे पॉइंट गार्ड से खेलते हैं, बॉल हैंडलिंग का काम संभालेंगे, असिस्ट आपको अच्छे खासे करते हुए दिखेंगे। बॉबी पोर्टिस, इनके बारे में बहुत बार मैंने कहा है कि सेंटर के मैक्सिमम जो प्लेयर है वो डबल डबल शॉट्स के लिए जाते हैं, ऑफेंस में काफ़ी कम इन्वॉल्व होते हैं, लेकिन बॉबी पोर्टिस एक ऐसे सेंटर के प्लेयर है जो कि यहाँ पर थ्री पॉइंटिंग से भी शॉट्स लेते और रिबाउंड से भी शॉट्स लेते। काफ़ी कम सेंटर के प्लेयर है जो कि थ्री पॉइंटर में इन्वॉल्व होते हैं। लास्ट मैच में अगर देखेंगे तो इन्होंने 14 थ्री पॉइंटर शॉट्स ट्राई किए थे, जो कि किसी भी अगर यहाँ पर देखेंगे इंडिविजुअली ये इस टीम की तरफ से सबसे ज़्यादा थ्री पॉइंटर थे। ओवरऑल अगर आप यहाँ पर सबके थ्री पॉइंटर मिलाते हो तो सभी प्लेयर वन साइडेड और बॉबी पोर्टिस वन साइडेड थ्री पॉइंटर में यहाँ पर शूटिंग कर रहे थे। योनिस डबल डबल शॉट्स आपको काफ़ी ज़्यादा अटेम्प्ट करते हुए दिखेंगे, रिबाउंड से पॉइंट देंगे, यूनिवर्सल डीएसपी होंगे, इनके बारे में इंट्रोडक्शन देने की ज़रूरत नहीं। मिडल्टन और हॉलीडे उन्नीस बीस का दोनों में डिफरेंस है, सेम लेवल के परफॉर्मेंस दोनों की तरफ से आता है। अली स्टार्ट तो करे लेकिन कुछ खास परफॉर्मेंस इनके तरफ से नहीं आ रहा है, फिर भी जेल के लिए रिकमेंडेड करूँगा, स्मॉल लीग के लिए इतने बेटर प्लेयर नहीं है। इस टीम की तरफ से बेंच की तरफ से अगर हम यहाँ पर जाए तो इबाका बैकअप फॉरवर्ड खेलेंगे, बैकअप गार्ड वेस्ली मैथ्यूज खेलेंगे, डेमरी कार्टर और उसी के साथ साथ नोवेरा, ये कुछ इनकी बेंच स्ट्रेंथ है। बेंच इतना ज़्यादा इंपॉर्टेंट नहीं, कभी भी किसी को भी टाइम दिया जा सकता है। फिलहाल यहाँ पर इबाका वेस्ली मैथ्यूज को लास्ट मैच में टाइम मिला था और नोवेरा को भी कुछ मैचेस में टाइम मिला, तो इन तीनों प्लेयर को फिलहाल यहाँ पर मैं थोड़ा सा प्रेफरेबल करूँगा। अदर प्लेयर पर मुझे यहाँ पर ज़्यादा भरोसा नहीं, कभी भी किसी को भी टाइम दिया जा सकता है, क्योंकि इस टीम के पास जो इनके स्टार्टर है यही इनके यहाँ पर मेन प्लेयर है और वही सबसे बेस्ट यहाँ पर टाइम खेल लेते हैं और ऑफेंस में सबसे ज़्यादा इन्वॉल्व होते हैं। सेकंड साइड चार्लोस हॉर्नेट्स की तरफ से बात करूँ तो यहाँ पर लोंजो बॉल, इन्होंने फील्ड गोल से काफ़ी ज़्यादा स्ट्रगल किया, बहुत ज़्यादा शॉट्स इन्होंने मिस किए और राइजर्स के लिए लास्ट मैच बेस्ट रहा और जो रिसेंटली दोनों हेड टू हेड मैचेस के लिए अगेंस्ट यहाँ पर मिलवाकी बक्स, तो दोनों मैचेस में भी इन्होंने बेस्ट परफॉर्मेंस यहाँ से दिया है। तो यहाँ पर इस टीम की तरफ से अगर बात करूँ तो रॉजर्स और उसी के साथ साथ लोंजो बॉल ऑफेंसिव प्लेयर है। बाकी यहाँ से आपको वाशिंगटन और माइल ब्रिज स्टार्ट करते हुए दिखेंगे, पावर फॉरवर्ड और स्मॉल फॉरवर्ड से रिस्पेक्टिवली, और प्लमली स्टार्ट करेंगे सेंटर से। ये इस टीम की स्टार्टिंग लाइनअप है जहाँ पर प्लमली एक डिफेंसिव प्लेयर है, पीजे वाशिंगटन भी डिफेंस ठीक ठाक कर लेते, लेकिन आपको ऑफेंस में एक्टिव दिखेंगे माइल ब्रिजेस, रॉजर्स सबसे ज़्यादा और लोंजो बॉल, ये तीनों प्लेयर जो तो ऑफेंस में काफ़ी ज़्यादा आपको एक्टिव दिखेंगे। प्लमली आपको ज़्यादा रिबाउंड कर कर देंगे और सेकंड साइड वाशिंगटन जो है यहाँ पर आपको ऑलराउंडर परफॉर्मेंस देते हुए दिखेंगे। तो ये इस टीम की स्टार्टिंग लाइनअप है और ये इन प्लेयर का रोल है जहाँ पर वाशिंगटन का लास्ट मैच का स्कोर रहा था ten point six rebound one assist, दो ब्लॉक और एक चिल के चलते ठीक ठाक परफॉर्मेंस। प्लमली के लिए last match seven rebound three assist और फाइव पॉइंट, तो पॉइंट से आप इनसे थोड़ा सा कम ही एक्सपेक्ट कर सकते हो, लेकिन यहाँ पर ये रिबाउंड एक अच्छे खासे रिबाउंड कर कर देते तो आप इनको रिबाउंड के चलते अपनी टीम में रख सकते। लोंजो बॉल ने काफ़ी ज़्यादा स्ट्रगल किया है, 24 शॉट्स इन्होंने लास्ट मैच में ट्राई किए थे जिसमें सिक्स ही यहाँ पर ये कनेक्ट हो पाए थे। थ्री पॉइंटर इनके काफ़ी हद तक ठीक ठाक कनेक्ट हुए थे, लेकिन डबल डबल काफ़ी ज़्यादा मिस इन्होंने किए थे।
रॉजर्स के लिए लास्ट मैच बेस्ट रहा था, वैसे इससे पहले भी मैचेस इनके लिए काफ़ी हद तक ठीक ठाक रहे और जो हेड टू हेड मैचेस में अपने टीम के लिए इन्होंने फिर से बेस्ट परफॉर्मेंस दिया है। माइल ब्रिजेस जो कि यहाँ पर फॉरवर्ड से खेल रहे और रिसेंटली मैचेस इन्होंने लोंजो बॉल से ज़्यादा पॉइंट दिए, जो कि आपको थोड़े से कम क्रेडिट में मिल जाएंगे एज कम्पेयर टू यहाँ पर लोंजो बॉल और माइल ब्रिजेस से भी कम क्रेडिट में आपको अवेलेबल हो जाएंगे रॉजर्स, जो कि लास्ट मैच में अगर देखेंगे कुछ ज़्यादा स्कोर में डिफरेंस नहीं था, लेकिन दो क्रेडिट आप यहाँ से सेव कर लेंगे, तो ये भी आपको ध्यान में रखना है। और ये जो मैच है तो थोड़ा सा क्रेडिट इशू वाला भी मैच है, तो आपको बहुत सारी दिक्कतें आएंगी। काफ़ी इंपॉर्टेंट प्लेयर है, लेकिन सबको आप पिक नहीं कर सकते हो। सेकंड साइड चार्लोस जो है यहाँ पर अपने बेंच प्लेयर काफ़ी ज़्यादा डिपेंडेंट रही थी, जहाँ पर हेरल ऑफेंसिव प्लेयर है और शूटिंग गार्ड पोजीशन से अगर बात करूँ तो उबेरा फिर से एक ऑफेंसिव प्लेयर है और मार्टिन को रिसेंटली मैचेस में टाइम खेले। और आज के मैच में यहाँ पर थोड़ा सा गेम टाइम डिसीजन है मैकडैनियल्स, अगर ये खेलते तो देखना पड़ेगा किसकी जगह पर इनको टाइम दिया जाता है। मे बी पीजे वाशिंगटन का टाइम आपको थोड़ा सा कम होता हुआ दिखेगा। बहुत सारे सिनेरियोज यहाँ पर बनते हैं, तो यहाँ पर देखना होगा अगर खेलते तो किससे टाइम किसका टाइम यहाँ पर कम होगा, क्योंकि सभी बेंच से तो फिलहाल यहाँ पर ठीक ठाक और बेस्ट यहाँ पर दे रहे हैं एज कम्पेयर टू यहाँ पर स्टार्टर। मार्टिन के लिए लास्ट मैच काफ़ी बढ़िया रहा था, फील्ड गोल से यहाँ पर हंड्रेड परसेंट एफिशिएंसी इनकी शॉट सिलेक्शन परसेंटेज में थी, thirteen point two rebound one assist और तीन स्टील के चलते अच्छा खासा पॉइंट दिया था। उबेर जो कि ऑफेंसिवली काफ़ी ज़्यादा इन्वॉल्व रहे थे और हेरल के लिए लास्ट मैच कुछ खास यहाँ पर रहा नहीं था। वैसे जो बेंच स्ट्रेंथ थी वो अमूमन यहाँ पर ज़्यादातर के शॉट्स अटैम्प्ट करते हुए दिखते हैं, लेकिन लास्ट मैच में थोड़ी सी स्ट्रैटेजी इन्होंने चेंज की थी, बेंच से काफ़ी कम यहाँ पर शॉट्स अटैम्प्ट हो रहे थे। उससे पहले सेकंड मैचेस में अगर देखेंगे फोर्टीन शॉट्स इन्होंने अटैम्प्ट किए थे और हेरल सेकंड साइड ट्वेल्व शॉट्स इन्होंने अटैम्प्ट किए थे, तो ऑफेंस में काफ़ी ज़्यादा इन्वॉल्व थे सेकंड मैचेस में। लेकिन लास्ट मैच में ये जो प्लेयर थे ये डिफेंस में थोड़े से यहाँ पर प्रेफरेबल रहे थे, जहाँ पर मार्टिन का रोल यहाँ पर इंपॉर्टेंट था। तो ये तीनों इनके यहाँ पर बेस्ट बेंच प्लेयर जिनको सबसे बेस्ट टाइम मिलता है। बाकी यहाँ पर अगर यहाँ से बात करूँगा DREAM11 TEAM, तो DREAM11 TEAM के लिए हॉलीडे पॉइंट गार्ड से आपके लिए एक ठीक ठाक पिक मिल जाएंगे, मे बी यहाँ पर डिफ़ॉल्ट पिक मिलेंगे, क्योंकि इनसे बेटर यहाँ पर आपके पास एक अलोंजो बॉल का ऑप्शन अवेलेबल है जिनका करंट फॉर्म कुछ खास नहीं, आप इन्हें ट्राई कर सकते हो। लेकिन फिर से वही बात आती है क्रेडिट का इशू होगा, और रॉजर्स को पिक कर सकते हो या फिर उबेर जो कि रिसेंटली मैचेस में अपने टीम के लिए बेस्ट देकर आ रहे। मिडल्टन भी काफ़ी हद तक एक बेस्ट ऑप्शन आपके पास अवेलेबल हो जाएंगे। सेकंड साइड आप चाहो तो मार्टिन को ट्राई कर सकते हो। लास्ट मैच में बेंच से सबसे बेस्ट टाइम के लिए यूनिस डिफ़ॉल्ट पिक रहेंगे, डिफ़ॉल्ट पिक रहेंगे पोर्टिस जो कि यहाँ पर लास्ट मैच में बेस्ट परफॉर्मेंस अपने टीम के लिए देकर आ रहे हैं। हेरल को ट्राई कर सकते हो अगर आपके पास क्रेडिट अवेलेबल है। पीजे वाशिंगटन स्टार्टिंग लाइनअप में रहेंगे, चार्लोस की तरफ से बेस्ट परफॉर्मेंस रहे रिसेंटली मैचेस में, आप चाहो तो इन्हें ट्राई कर सकते हो या फिर हेरल का भी आपके पास एक बेस्ट ऑप्शंस अवेलेबल है, आप चाहो तो इन्हें भी ट्राई कर सकते हो। तो ये कुछ कॉम्बिनेशन है फिलहाल यहाँ पर ये जो टीम है ये एक डेमो DREAM11 TEAM है, जहाँ पर मैं आपको थोड़ा सा रिकमेंडेड करूँगा इस मैच में आप स्मॉल लीग में थोड़ा सा कम इन्वेस्टमेंट के साथ चले जाना, क्योंकि हाई क्रेडिट इशू है, बहुत सारे ऑप्शन है और सभी प्लेयर यहाँ पर ठीक ठाक परफॉर्मेंस देकर आ रहे हैं, तो सभी प्लेयर को तो हम यहाँ पर पिक नहीं कर सकते। और उसी के साथ साथ चार्लोस ने जो थे यहाँ पर थोड़ी सी प्रेडिक्टेबल टीम है, कभी भी बेस्ट दे सकती है। क्रेडिट के चलते हमें इस टीम की तरफ से जो स्टार प्लेयर है उन्हें यहाँ पर ड्रॉप कर कर चले जाना पड़ रहा है और थोड़ा सा बेंच प्लेयर को यहाँ पर प्रेफरेबल करना पड़ रहा है। बाकी अगर आप यहाँ पर थोड़ा सा रिस्क लेना पसंद करते हो तो मिडलटन को ड्रॉप कर कर आप चाहो तो राइजर्स और यहाँ से ट्राई कर सकते हो माइल ब्रिजेस जो कि यहाँ पर स्टार्टर में रहेंगे। फिलहाल यहाँ पर राइजर्स को पिक करो क्योंकि मेरे पास थोड़े से क्रेडिट भी अवेलेबल हो जाएंगे और हेरल मेरे टीम में आ जाएंगे। तो ये एक कॉम्बिनेशन है जहाँ पर मैंने स्टार्टिंग में बॉबी पोर्टिस, मिडल्टन और हॉलीडे ये कुछ इंपॉर्टेंट प्लेयर है जिन्हें यहाँ पर अपने टीम में प्रेफरेबल किया है। और सेकंड साइड अगर यहाँ पर देखेंगे वाशिंगटन राइजर्स ये दोनों स्टार्ट करेंगे। बाकी जो तीनों प्लेयर है चाहे यहाँ पर ये हेरल हो उबेरो बैंच से खेलेंगे, लेकिन ज़्यादा कुछ ज़्यादा कुछ यहाँ पर इफेक्ट पड़ेगा नहीं क्योंकि दोनों यहाँ पर बेंच से बेस्ट खेलते। बाकी नोवेरा एक ऐसा प्लेयर है जहाँ पर अनप्रेडिक्टेबल है, टाइम दिया जा सकता है या फिर टाइम नहीं भी दिया जा सकता है। लेकिन आप VISION11 पर खेल रहे हो तो नोवेरा तो थॉर सॉरी थॉर की जगह पर आप यहाँ पर वेस्ली मैथ्यूज़ को अपने टीम में ट्राई कर सकते हो। तो ये डेमो DREAM11 TEAM है, मोस्टली यहाँ पर फाइनल भी हो सकती है क्योंकि ज़्यादा चेंजेस करने के यहाँ पर थोड़ी सी पॉसिबिलिटी कम है। चार्लोस की तरफ से हमने ज़्यादा प्लेयर को पिक किया नहीं, खास कर कर स्टार प्लेयर को, क्योंकि रिसेंटली मैचेस में उनका परफॉर्मेंस कुछ खास रहा नहीं, ऑफेंस में काफ़ी ज़्यादा स्ट्रगल किया है। यही रीज़न है कि मैंने उनको ड्रॉप किया है। वैसे भी क्रेडिट इशू बहुत ज़्यादा है, अगर उनको यहाँ पर पिक करना है तो एक हाई क्रेडिट के प्लेयर पर हमें रिस्क लेना पड़ेगा, जो कुछ खास फिलहाल यहाँ पर मुझे लग नहीं रहा है। लेकिन हाँ, अगर आप यहाँ पर जो यहाँ पर जीएल खेल रहे हो तो यहाँ पर ट्राई करना है यूनिस को एक टीम में ड्रॉप कर कर, अगर यूनिस को ड्रॉप करते हो तो सभी जो स्टार प्लेयर है वो आपके टीम में आ जाएंगे। एसपी के लिए यूनिस एक डिफ़ॉल्ट पिक रहने वाले है। बाकी यहाँ पर पीपी के लिए आपके पास बॉबी पोर्टिस का ऑप्शन अवेलेबल है, आपके पास ऑप्शन अवेलेबल है रॉयजर्स का। अगर आप चाहो तो यहाँ पर हॉलीडे को भी आप पीपी बना सकते हो। तो बहुत सारे ऑप्शन अवेलेबल है जहाँ पर फिलहाल यहाँ पर सेफ ऑप्शन के साथ जाओ गया हूँ, लेकिन रॉयजर्स और हेरल ये दोनों रिस्की पीपी ऑप्शंस आपके पास अवेलेबल है। सॉरी हेरल नहीं, बॉबी पोर्टिस, ये दोनों रिस्की पीपी आपके पास ऑप्शन अवेलेबल है, आप चाहो तो इन्हें भी ट्राई कर सकते हो। तो होप गाइस वीडियो पसंद आया होगा, उसी के साथ साथ अपने लाइक और सब्सक्राइब भी किया होगा। तो मिलते हैं फाइनल टीम के साथ हमारे Telegram चैनल पर।